ये जो चुनाव हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाव में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं ये जो उनका 400 सीट का नारा है ये बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिलाकर आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए हैं चुनाव के बीच में देश की सबसे बड़ी ओपोजिशन की पार्टी के सारे के सारे अकाउंट बंद कर दिये हमें कैमपेंच चलाना है हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है पोस्टर लगवाने हैं सारा का सारा जो हमारे रिर्सॉर्सेज हैं बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए हैं तो ये कैसा चुनाव हो रहा है नेताओं को धमकाये जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराये जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को स्वरें जी को ये पूरी की पूरी मैच फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है और ये मैच फिक्सिंग सिर्व नरेंद्र मोदी नहीं कर रहे है ये match fixing नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान के तीन चार सबसे बड़े अरब पती मिलकर कर रहे हैं ये सच्चा ही है और ये match fixing क्यों हो रही है बाई और बेनों इसका सिर्फ एक लक्ष है कि हिंदुस्तान का सम्विधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को भविश्य दिया सपने देखने का हक दिया उस सम्विधान को हिंदुस्तान के गरीब जनता से के हाथ से छीनने के लिए ये match fixing की जारी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन ये सम्विधान खतम हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से दमकी से नहीं चला जा सकता है ये जो सम्विधान है हिंदुस्तान की जनता की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धड़कन है इसको जिस दिन खतम कर दिया गया उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे हिंदुस्तान नहीं बचेगा यही इनका लक्ष है यह सोचते हैं कि सम्विधान के बिना दमका कर डरा कर पुलीस सीबी आई एडी इनकन टैक्स डिपार्टमन के साथ देश चलाया जा सकता है यह सोचते हैं मीडिया के बिना देश चलाया जा सकता है आप मीडिया को खरीद सकते हो आप मीडिया को दबा सकते हो आप मीडिया के reporter's का मुँ बंद कर सकते हो मगर आप हिंदुस्तान की आवाज को नहीं दबा सकते हो इस आवाज को कोई नहीं दबा सकता दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस आवाज को दबा सकती है भाईो और बेनो BJP के MP ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम समविधान को बदल देंगे समविधान को रद कर देंगे यह ऐसे ही नहीं बोला गया यह टेस्ट करने के लिए आइडिया टेस्ट करने के लिए BJP के MP ने बुला है ये लड़ाई सम्विदान को बचाने की लड़ाई है जैसे अकिलेश जी ने कहा सम्विदान चला जाएगा गरीमों के हक चले जाएंगे आरक्षन चला जाएगा और जो आपका धन है गरीबों का धन है किसानों का धन है मजदूरों का धन है वो पांच-छे लोगों के हाथ में चला जाएगा नोट बंदी की GST लागू किया मुझे बताईए GST से नोट बंदी से किस गरीब व्यक्ति को फाइदा हुआ किस छोटे दुकानदार को फाइदा हुआ किस किसान को फाइदा हुआ किस बेरोजगार युवा को फाइदा हुआ किसी को नहीं 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी हिंदूस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंदूस्तान का पूरा का पूरा धन 22 लोग हैं जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोड लोगों के हाथ में है यह सन्विधान को क्यूं मिटाना चाहते है क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते है मैंने जाती जन्गरणा की बात की किसानों के MSP की बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की यही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका सम्विधान हमारा सम्विधान खतम हो जाएगा जिस दिन सम्विधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है यह चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का सम्विधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछड़े वर्गों का दलितों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाओ है यह बात आप याद रखिए